तो यहर अगर आप office में काम करते हो गर आप कोई heavy software पे काम करना जाते हो कोई loaded file पे काम करना जाते हो MS office पे काम करना जाते हो अगर आपका budget 40,000 है 40,000 के budget में आप एक loaded laptop लेना जाते हो यह video specially मैं आपके लिए कर रहा हूँ तो आज मैं आपको top 5 laptop बताऊंगा अगर आपको budget 35,000 है इस budget range में मैं आपको बताऊंगा अगर आपका budget 40,000 है इस budget range में भी आपको मैं बताऊंगा अगर आपका budget 45,000 है इस budget range में भी मैं आपको laptop बहुत अग्रे बताने वालों तो start करते हैं बात करते हैं number 5 की नम्बू 5 की बात करूं, नम्बू 5 पर यार मैंने रखी है MI Notebook 4D को, तो सबसे पहले मैं आपको बता दो, इसको नम्बू 5 पर रखने का एक रीजन है, वो ये रीजन देखने को मिलता है, कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं, लेकिन अपग्रेट करने का option आपको नहीं देखने को मिलता है, जो कि सच में मानस पॉइंट आ जाता है, अगर इसके मैं price range की बात करूं, आपको 41,000 के budget में MI Notebook 4D देखने को मिल जाते है, इसका display quality बहुत ही है, build quality बहुत अगर ही मिल जाते है, तो प्लस पॉइंट तो इस laptop के देखने को मिल जाता है, लेकिन मानस पॉइंट भी आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आप RAM को upgrade नहीं कर सकते, अगर RAM को upgrade करने का option मिल जाता है तो या 12GB ही अगर आपको देखने को मिल जाता है, तो इस laptop को मैं number 2 पर या number 1 पर ही रखता है because laptop पूरा loaded देखने को मिल जाता है अगर आपने इस पर gaming वेरा भी करनी है आप कर सकते हैं इसके graphic card की बातको दो देखने को मिलेंगे आपको Intel UHD graphic भी देखने को मिल जाता है आपको MX350 2GB भी देखने को मिल जाता है तो अगर आपने MIK और जाने हैं आप जा सकते हो, मैं ऐसे नहीं कहा रहा है आप नहीं जा सकते हो, आपको build quality बगर आप बहुत अगरी मिल जाती है design look को बगर आप भी बहुत है display quality भी बहुत अगरी मिल जाते है लेकिन मैंने आपको minus point बता दिया 8GB RAM मिल जाते है लेकिन अपको गरेट आप उसको नहीं कह सकते है जो कि सच में 1 minus point देखने को मिल जाता है तो आप देख लेना अगर आप इसकी आओ जाना चाहते हो आप जा सकते हो, अभी बात करें इसके थोड़ी सी main specification की थोड़ा सा मैं आपको deeply बता देता हूँ तो यह display की बातों को 14-inch full HD plus display देखने को मिल जाते है जो कि anti-glade display आप प्रसासर की बात करों को i5 10th generation के साथ देखने को मिल जाते है, तो प्रसासर बहुत अगरा है, storage की बातों को इंटल UHD graphic card देखने को मिल जाता है, प्लस आपको MX350 भी मिल जागा 2GB के साथ लेकिन उसका price आपके budget से अपपर चल जाएगा, ठीक है, अपरेणी system की बात करों आपको Windows 10 मिल जाती है, latest version 64-bit के साथ, battery की बात कर आपको 10 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है, प्लस आपको 65W का fast charger देखने को मिल जाता है, प्राइज की बात करों, आपको 41,000 के budget में MI notebook fording देखने को मिल जाएगी, तो यहार main specification मैंने आपको बता दिया, MI notebook fording की, वैसे यार laptop पूरा loaded लेकिन minus mark थोड़ा सा आ जाता है, so that's why इस को इस budget range में मैंने number 5 पर रखा, और कोई भी reason नहीं देखने को मिलता है, तो अगर आपका count कोई डेल का laptop बहुत अगड़ा होता है, तो भी मैं आपको बता दिना चाहता हूँ कि ये चीजे नहीं हो ती ठीक है, असूस बहुत ज़ब सही कर रहा है, Lenovo बहुत ज़ब सही कर रहा है, अन्डेसर बहुत ज़ब सही कर है, वो कैसे सही कर रहा है, आपको आगे पता चल जाएग मिल जाता है 10th generation के साथ प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी 8GB RAM भी मिल जागी जिसको आप 16GB तक expandable भी कर सकते है तो यार अगर आपने कोई heavy software यूज़ करना है office work के लिए चाहिए या स्टूडेंट ओपर ठीक है multitasking करनी है या अगर आपने daily use के लिए इस laptop को लेना है तो आप ले सकते हो easily normally आप काम कर सकते हैं आपको कोई बीशू नहीं आने वाली यार आपको आई three देखने को मिल जाता है 10th generation के साथ वह भी सच में बहुत ज़्यादा तक राइटिक है आप जा सकते हो HP 14 के और अभी बात कर लेते हैं थोड़ी सी बज़री में या 43,000 के बज़र में देखने को मिलता है तो अगर आप एक्स्ट्रा पे कर सकते हो आपको HP का ही लैप्टॉप चाहिए तो मैं आपको कहना चाहता हूं कि आप i3 11th generation के और चल जाना वो latest processor है उसके आप प्रतों कोई processor है नहीं अभी आ रहा है ठीक है storage की बात करूं आपको 8 GB RAM मिल जाती है आप upgrade कर सकते हो 16 GB तक प्रस आपको 256 GB SSD देखने को मिल जाती है आपको 256 GB मिल जाएगी आपको 12 GB मिल जाएगी लेकिन उसका प्राइस तोड़ा से 4 GB हो गया 6 GB हो गया 8 GB हो ठीक है उसका लेना देना नहीं होता है RAM के साथ है लेकिन जो integrated graphic card होता है वह अपना जो storage वह लेता है RAM से ठीक है अगर आपको काम कर रहे हो ग्राफिक कार को कोई जरूरत बढ़ती है RAM की जा sorry storage की तो वह RAM से ही लेगा उसका कोई अपना storage नहीं देखने को मिल जाए तो उसको कहते है integrated dedicated होते है जिसकी अपनी storage होती है 2GB 4GB 8GB जितना भी मतलब होता है ठीक है operating system की बात करूं आपको window 10 देखने को मिल जाए प्लस आपको MS office देखने को मिल जाता है 2019 वर्जन बैटरी की बात करूं आपको 7 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है HP का laptop ही लेना है तो भाई आपको recommend करना जाता हूं आप i3 11th generation के और चल जाना अगर आप extra थोड़ा सा पेकर ब्लैक कर बहुत ही लगता है अगर कोई भी बंदा ब्लैक कलर में ले रहा है तो भाई मुझे मैं जरूर बताना की भाई मैंने ब्लैक कल्द में लिया लिंक पर व 7000 के बज़र में Lenovo IdeaPad Slim 3i देखने को मिल जाता प्लस इसके साथ आपको Lenovo बैग भी देखने को मिल जाता जो कि Lenovo laptop बैग है जिसके प्राइस की मैं बात कर आपको 2000 के बज़र में देखने को मिल जाता है एंड स्पैसिफिकेशन भी बहुत अगरे मिल जाते हैं मैं आपको देखने को मिलेगा 10th generation के साथ उसके बाद आपको 8GB RAM मिल जाएगी जिसको आप expandable कर जाते हो 12GB तक फ्लस आपको SSD देखने को मिलेगी light weight laptop प्लस आपको MS Office भी देखने को मिल जाता है 2019 वर्जन तो यहार में स्पैसिफिकेशन में आपको बता दिया Lenovo IdeaPad Slim 3i के यहार कर आपके फून में भी आप सर्च आउड कर लेना आपको देखने को मल जाएगा 2000 के बजड़े में वह बैक देखने को मलता है तो यार इस laptop का बजड़े जो है वह 35000 हो जाता है अगर हम उस पर उस बैक को निकाल देते हैं ठीक है तो आप देख लेना अगर आप इसकी आउ सबसे पहले आपको लाइट वेट एंड स्टालीश डिजान देखने को मिल जाता है इसके प्यार है आपको बहुत पसंद आने वाला है प्लस असूस एक ट्रस्टेड ब्रेंड है टॉप्रेंट में से आता है तो भी अगर आपने इस laptop के और जाना है आप जा सकते हो प्लस मै लगता है बिकर्स आपको आई थ्री 11th generation के साथ मिलता है जो की latest processor है इसके अपर कोई भी processor नहीं देखने को मिलता है प्लस आपको 8GB RAM मिल जाती है expandable आपको 16GB तक प्लस आपको fingerprint भी देखने को मिल जाता है प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी मैं आपको पहले ही बदा जुका ह कि आपको इसलिए मैं stylish design तो मिले जाता है प्लस यह तीन colors में देखने को मिलता है जो भी color आपको सही लगता है बिए आपको उसके और चाल जाना लेकिन मुझे gray color में बहुत जादा सही लगता ठीक है प्लस आपको 4-5 hours का battery backup परवाइड कर देता है अगर मैं इसकी weight की बाग मिल जाती है जो कि 16 refresh rate के साथ आती है पर सासर की बात को आपको i3 11th generation के साथ मिलता है storage की बातों को 8 GB RAM मिल जाती है अपको 16 GB तक कर सकते हो प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मिल जाती है तो यार मैं आपको एक चीज रेक्मेंट और करना जाता हूं अगर आपको 1 TV HDD देखने को मि बिल्कुल भी मत जाना ऐसे मत देखना कि आपको 1 TV स्टोरे देखने हो मत यार 1 TV में अगर आपको डाटा वगरा ट्रांस्फर करते हो ना बहुत पकने वाले हो यार वह बहुत गंदी चीज़ है मैं उसको रिकमेंटर नहीं करता है अगर आपने ले लिए चाहिए अगर आपको पहले बता दिया कि आपको 41,000 के बजन में या 42,000 के बजन में ये स्पैसिफिकेशन के साथ असूस व्यो बुक फॉल्ट्रा 15 देखने को मिल जाएगा तो बही में स्पैसिफिकेशन तो मैंने बता दिया आपको असूस लैक्टप के अभी ज्यादा समय खराब नहीं करते हैं आगे बात करते हैं नंबर वन की बात करने से पहले मैं आपको इतना कहा दाना चाता हूँ अगर आपका ब्रेट 40,000 से अप पर नहीं जा सकता है लेकिन अगर आप 5000 एक्स्ट्रा पे कर सकते हो तो आपके लिए बैस्ट है असूस जैन बुक जो मैंने आपको बताई के साथ आपको 8GB मिल जाते हैं जो कि आप अपर ग्रेड कर सकते हो 16GB तक आपको 5GB SSD देखने को मिल जाते है प्लस आपको 2GB जो है ग्राफिक कार देखने को मिल जाते है तो अगर आपने ऐसा स्टूडेंट यूज़ करना है उसके बाद भी अगर आपने कोई हैवी सॉफ्ट करते हैं लेकिन अभी इसकी ऑफर करने हैं नहीं देखने को मिलती है लेकिन मैं ठ необходимо करना डीकर दूगा अपको 2GB मिल जाते हैं प्लस साथ मिलता है अब को इक्सापने ही बात करना है आपको 8GB छी देखने को मिल जाती है ग्राफिक कार्ड की बातों को नवीडिया जी फो MX350 देखने हो मलता है जो कि 2GB के साथ आता है प्रेडिन सेस्टेंग की बात करों आपको विंडू 10 दे जाते है बैंटरी की बातों को बैंटरी है वो ज्यादा नहीं लगने वाले ठीक है प्राइस की बात करों आपको 45,000 के बज़र में इससर इसपायर 5 देखने को बल जाता है तो मैंने आपको बता दिया इससर इसपायर 5 के इसको इस बज़र रखा भी अगर आप एक्स्टा पे कर सकते हो थोड़ा सा अगर आप एक्स्टा पी कर सकते हो आपको लैप्टाप बहुत अग्रा मिल जाता है अगर आपने वीडियो एट्टिंग करने है गेमिंग करने है जा अगर आपने कोई भी हावी सफ्टर यूज़ करना है आप इस लैप्टाप के और ज आपके लिए बैस्त डील हो सकता है आपको 37,000 के बतर में मिल जाता है जो कि सच में पैसावसोल लैप्टॉप है तो यार अभी मैंने आपको इतने लैप्टॉप बता दिये जो भी आप लेना चाहते हो सभी के लिंक मैंने परवाइड की हुए है अगर आप देखना चाहते हो चावड करना जाते हो जैसे भी गरना जाते हो आप कर सकते हो तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाते है अखतम अगर आपको मेरी बीच चलोगी यार वीडियो को लाइक करदाना कमेंट करदाना शेयर करदाना दोस्तों के भी दोस्तों को बेदाना उनको भी कहतना क चैनल को केकर सब्सक्राव वीडियो को कर दोले लाइक रिए इंस्स्टाग्राम प्रिक कर लिए फॉलो लिंक वगारा याँ आपको डिस्क्रिप्शिंग बोक्स में देखने को बल जागा उसको चालू कर नाभी मेल वीडियो में देखने को साथ तेंक्यों